Hello friends, so again welcome to the next lecture of Python, जहां हम आज बात करने वाले हैं Python की हिस्ट्री के बारे में, इसकी रिलीज के बारे में और कुछ कुछ पुरानी बातें Python के बारे में, है ना। मतलब अल्टीमेटली थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है कि Python को Python क्यों बोला गया, what is the history behind Python technology, Python के वर्जन्स कौन-कौन से हैं, व्हाट इज द, और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इंटरव्यू में अक्सर पूछा जाता है, what is the difference between Python 2 and Python 3। मतलब Python 3 is not an extended version of Python 2, तो इस पर भी हम बात करने वाले हैं। लेकिन इसके पहले आप लोग सबसे पहले वीडियो को शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियो पहुंचे, ठीक है। तो अब हम आते हैं, देखो आप यहाँ पे, जैसा कि मैंने लास्ट टाइम आपको कमिट किया था, ये मेरा कमिटमेंट है, ठीक है, कि ये आज हमारा थ्योरेटिकल टॉपिक ऑलमोस्ट एंड होगा, इसीलिए मैं सारी चीज़ें इस एक लेक्चर में कवर करने वाला हूँ, ताकि हम जल्दी से जल्दी प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स में आएँ और लॉजिक्स की बात करें, है ना। ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, नो डाउट इंपॉर्टेंट है, कई बार इंटरव्यू में एज अ बिगिनर अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट है। तो पहुंचते हैं जल्दी हम कि Python को सर इंस्टॉल करना बताइए, Python में कोडिंग लिखना बताइए, वो ज़्यादा मज़ा आएगा, राइट। चलिए, पर फिर भी एक बार पहले हिस्ट्री जान ले Python की क्या हिस्ट्री है और Python को Python क्यों बोला गया, ठीक। तो चलिए बात करते हैं हिस्ट्री ऑफ Python के बारे में। तो Python की हिस्ट्री जो है ना, मतलब देखो हिस्ट्री बड़ी पुरानी है, लेकिन टेक्नोलॉजी अभी अभी पिक्चर में आई है। मतलब Python का जो वर्जन लॉन्च हुआ था वो था 1989 में ना। 1989 में Python अपना बीटा वर्जन लेके आया था, ठीक है, बीटा मतलब ट्रायल वर्जन लेके आया था। ऑफिशियल वर्जन Python का आया था 1991 में। This was the beta version, ये बीटा वर्जन था Python का, मतलब ट्रायल वर्जन था। लेकिन जो ऑफिशियल वर्जन Python लेके आया, ठीक, वो आया था 1991 में। This is an official version of Python. ये Python का ऑफिशियल वर्जन था जो 1991 में आया था। और इस कहानी के जो सूत्रधार हैं, मतलब Python के जो डेवलपर हैं, the name of the developer is Guido van Rossum. Guido van Rossum was the person behind Python. Guido van Rossum, he is the main behind Python. जैसे हम बोलते हैं ना जावा के पीछे जेम्स गोसलिन है, सी के पीछे डेनिस रिची है, वैसे ही Python के पीछे जिस पर्सन का सबसे बड़ा रोल है, मतलब वो is the invention, inventor of Python is a Guido van Rossum. He is the main behind Python technology. Okay, तो ये Python की एक छोटी सी हिस्ट्री थी। 1991 में इसका ऑफिशियल वर्जन आया था नीदरलैंड में, ठीक, 89 में इसको डेवलप, मतलब बीटा वर्जन इसका 89 में आ गया था। And the main behind Python technology is Guido van Rossum. लेकिन अब एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये आता है कि सर इसको Python क्यों बोला जाता है ना, ऐसा क्या इस नाम में ऐसा क्या है कि इसको Python बोला जाता है, ठीक। जबकि हम Python को अगर हिंदी में बोले तो Python का मीनिंग होता है अजगर, But there is no relation of Python with that thing. Python को Python बोलने के पीछे एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ठीक है। आपको पता है हर लैंग्वेज के पीछे एक स्टोरी है। जैसे आपको पता है जावा को जावा क्यों बोलते हैं, तो जावा के जो डेवलपर थे उनको मैं आपको बताता हूँ Python को Python क्यों बोलते हैं, इस पर तो हम आएंगे ही, लेकिन आप सुनो जरा, कहानी सुनो आप, ताकि आपको नॉलेज रहे कि हाँ जो टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती है उनके नाम क्यों हैं। जावा को जावा बोलने का पीछे रीजन क्या है आपको पता है कि जावा के जो डेवलपर थे उनको नाम रखना था थोड़ा सा ऐसा जो रिफ्रेशिंग मोड को इंडिकेट करे, मतलब बड़ा रिफ्रेशिंग नाम। तो रिफ्रेशिंग नाम उनका ये सोचना था कि बस मैं जब बहुत ज़्यादा थका होता हूं तो मैं रिफ्रेश का फील करता हूं, जब मैं एक कप कॉफ़ी पी लेता हूं, तो वो कॉफ़ी से कुछ नाम रिलेट करना चाह रहे थे, तो कॉफ़ी नाम तो रख नहीं सकते थे। तो उन्होंने क्या किया, कैसे रिलेट किया, एक्चुअली आपको पता है Java is an island in Indonesia, एक आइलैंड है which is famous for beans of coffee, जो कॉफ़ी के बीन्स के लिए फेमस है, और उस आइलैंड के नाम पे इस टेक्नोलॉजी का नाम रखा गया जावा आइलैंड। और जावा का सिंबल क्या है, कॉफ़ी का कप। तो that is a history behind Java technology. Hadoop का सिंबल क्या है, हडूप को हडूप क्यों बोलते हैं, तो एक्चुअली हडूप मीन्स एलिफेंट। तो आपको देखा होगा अपने हडूप जो टेक्नोलॉजी है, कभी देखना आप, हडूप का सिंबल है एलिफेंट। सी को सी क्यों बोला गया, एलगोल, एलगोल से बीसीपीएल आया, बीसीपीएल का पहला वर्ड उठाया तो बी लैंग्वेज आई, सेकंड वर्ड उठाया तो सी लैंग्वेज आ गई। तो हर मतलब स्प्रिंग को स्प्रिंग क्यों बोलते हैं, उसके पीछे भी रीजन है, स्प्रिंग टेक्नोलॉजी है। तो वैसे ही Python को Python बोलने के पीछे जो इंटरेस्टिंग रीजन है उसकी कहानी सुनिए आप। एक्चुअली 1970s में बीबीसी का एक बड़ा famous TV serial comedy show हुआ करता था जो बीबीसी पे आता था 1970s में। There was a famous TV serial show जिसका नाम था Monty Python Circus. Monty Python Circus, this was the name of the TV serial. वो टीवी सीरियल का नाम था Monty Python Circus. ये था इस टीवी सीरियल का नाम, Monty Python Circus. तो इस सीरियल के नाम पे इन्होंने इसका नाम रखा हुआ है, and that is what Python, क्योंकि ये इस पर्सन के Guido van Rossum का एक फेवरेट टीवी सीरियल शो हुआ करता था, तो उन्होंने उस टीवी सीरियल के नाम से मतलब इस टेक्नोलॉजी का नाम लिया है Python टेक्नोलॉजी। क्योंकि ये भी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी कह सकते हैं इसको कि देयर इज नो रीजन कि Python का टेक्निकल कोई रीजन नहीं है, there is no technical word of Python, मतलब Python कोई टेक्निकल कॉन्सेप्ट नहीं है कि इस रीजन से Python बोला गया है। दैट्स द रीजन कि boss Monty Python Circus there was a TV serial show, और उस टीवी सीरियल शो के नाम से इस टेक्नोलॉजी का नाम रखा गया है Python टेक्नोलॉजी।
राइट। तो ऐसे आप कभी भी किसी लैंग्वेज की हिस्ट्री देखोगे ना तो आपको उस हिस्ट्री में बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें दिखाई देंगी कि बॉस ये, ये नाम ऐसा क्यों रखा गया। देर आर सर्टन टेक्नोलॉजी जिनके नाम के पीछे कोई टेक्निकल रीजन है। Otherwise most of the technologies आप देखेंगे तो आपको टेक्नोलॉजी के नाम ऐसे ही मिलेंगे, सिंबल बड़े अजीब से मिलेंगे। <coughs> अपाचे टॉम कैट, कैट तो कैट सिंबल है उसका, फॉक्स प्रो तो फॉक्स सिंबल है उसका, ठीक है। तो वैसे ही जावा का सिंबल है, Python के सिंबल्स हैं, ठीक है। तो Python को Python बोलने का रीजन आपको समझ में आया कि why this technology is called a Python, because there was a famous TV serial show in late 1970s में एक फेमस टीवी सीरियल शो हुआ करता था और वही Monty Python Circus के नाम से हुआ करता था। और जो Guido van Rossum Python के डेवलपर थे, ये उनका एक फेवरेट टीवी सीरियल शो था। इसके स्क्रिप्ट को ध्यान में रख के, मतलब इसकी स्क्रिप्ट को देखते हुए उन्होंने इस टेक्नोलॉजी का नाम Python टेक्नोलॉजी रखा है। So there is no reason behind it, ठीक है। तो अब ये तो बात हुई छोटी सी हिस्ट्री के बारे में कि Python 1989 में डेवलप हुई थी, राइट। लेकिन अब आप सोचिए 89 में जो डेवलप हुई लैंग्वेज वो इतने टाइम तक कहाँ थी? मतलब एक बड़ा क्वेश्चन आता है कि इतना बड़ा जो गैप था, क्योंकि Python अभी पिक्चर में कब आई है? हार्डली 10 ईयर बैक, 10 ईयर भी ज्यादा बोल रहा हूँ, 7-8 ईयर बैक, राइट। तो ऐसा क्या हुआ Python में कि Python एकदम से मार्केट में रिच हुई और एकदम से मार्केट ने Python को यूज करना शुरू किया? उसका रीजन ये था कि जब Python इनिशियली मार्केट में आई थी तब उसकी लाइब्रेरी उतनी रिच नहीं थी। मतलब लाइब्रेरी रिच होना समझ रहे हैं ना आप, कि Python में लाइब्रेरी थी, Python में मेथड, लाइब्रेरी का मतलब होता है कि बस एक टेक्नोलॉजी ने आपको प्रोग्रामिंग करने के लिए कितनी मेथड्स दी हैं, कितनी क्लासेस दी हैं, कितने फंक्शंस दिए हैं, ये उसकी लाइब्रेरी कहलाती है, एपीआई बोलते हैं जिसको हम, है ना। मैं भी बहुत टेक्निकल नहीं जा रहा हूं बिकॉज हम मान के चल रहे हैं कि you are a beginner right now, right. तो Python जब इनिशियली आया था तो उतनी रिच लाइब्रेरी लेके नहीं आया था, ठीक है। और 95 में जावा आ गया और जावा ने बहुत ज्यादा स्ट्रांग लाइब्रेरी का सपोर्ट दिया, तो जावा मार्केट में सक्सेस हो गई। लेकिन लेटर ऑन Python ने अपनी लाइब्रेरी को रिच किया specially for AI machine learning application, specially for Java given a library for artificial intelligence, machine learning, IoT, sensor, इन एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए Python ने अपनी लाइब्रेरी को रिच किया। And then after success rate of Python is continuously increase. याद है आपको शुरुआत में मैंने बोला था कि बॉस जब Python आई थी तब तो बड़ी स्लो मोड में थी, राइट, लेकिन उसके बाद जो ग्राफ Python का इंक्रीज हुआ है तो यह चले ही जा रहा है। It is continuously increase because अब Python ने जितना सपोर्ट दिया है लाइब्रेरी का, उसमें हर तरीके की एप्लीकेशन डेवलप करना पॉसिबल है। तो जो हिस्ट्री है वो ये है कि बॉस Python इनिशियली इतना सक्सेस नहीं था just because of its poor library support, but later on Python ने अपनी लाइब्रेरी को हर तरीके की एप्लीकेशन के लिए रिच कर दिया है। You can go for gaming application, you can go for chatbot application, desktop application, web application, IoT application, AI machine learning application. मतलब now I can say that Python is upper than Java.
मेहनत करना इसी को बोलते हैं कि बॉस मेहनत करते गए करते गए और आज जावा, मतलब आज अगर वर्ल्ड की टॉप टू टेक्नोलॉजीज की हम बात करें तो ये Java Python up and down है, पर yes Python is little bit upper than Java, लेकिन कुछ टाइम जावा भी अपर रहती है, ठीक है। It just like a cricket team कि कभी ये ऊपर है कभी ये ऊपर है, but yes Python is nowadays one of the most usable technology. और ये जो इसका डेवलपमेंट हुआ है ये हार्डली टेन ईयर बैक है, कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है Python को मार्केट में स्टेबल हुए, मतलब सक्सेस आई तो बड़ी पुरानी लैंग्वेज थी, लेकिन जब लाइब्रेरी रिच हुई देन आफ्टर Python ने मार्केट कैप्चर किया। ओके, अब जब Python डेवलप हुई थी, जब आई थी तब Python अपना वर्जन लेके आया था Python 1.0, मतलब Python 1.0, फिर वन सीरीज में उसने अपने डेवलपमेंट दिया 1.0, 1.1, ठीक है। देन ईयर 2000 नियर अबाउट Python लेके आया अपना next version and that is Python 2.0। 2008 में ये 2.0 आया था, सॉरी 2000 में Python लेके आया था 2.0 वर्जन, ठीक। और 2.0 के बाद इसने फिर नेक्स्ट वर्जन दिया 2.1, 2.2, 2.5, ये टू वर्जन चल रहे थे Python के। But in 2008 Python came up with the version called Python 3.0, ठीक है। ये नियर अबाउट 2000 ये इनिशियल वर्जन थे Python के, ठीक है। 1990s के अराउंड जो वर्जन आए थे 94 में, ठीक, 1990 से लेके 94 तक जो वर्जन चले वो वन चले। देन ये 2000 Python come with two, Python 2 and then Python 3। और अब जो सीरीज Python की चल रही है वो 3 सीरीज है। और ये कहना बिल्कुल गलत है कि Python 3 is an extended version of Python 2। No, there is a difference between Python 2 and Python 3। कई सारे डिफरेंसेज हैं जो अभी हम बात करने वाले हैं कि Python 2 और Python 3 में क्या डिफरेंसेस हैं। ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, राइट। तो Python 3 में कोड लिखने का तरीका और Python 2 में कोड लिखने का तरीका, there is a huge difference. कई स्टेटमेंट है, जैसे एक स्टेटमेंट है Python 2 में print is a keyword, while Python 3 में print is an method. Print यहाँ पे फंक्शन है, वहां पे कीवर्ड था। तो अब और Python ने अब अपने 2 वर्जन में डेवलपमेंट लगभग बंद कर दिया है, मतलब Python can not give any upgradation in Python 2 series. But उसने इसको हटाया इसलिए नहीं because there are lot of product वो ऑलरेडी डेवलप्ड इन Python 2, तो इसलिए ये प्रोडक्ट ये अभी भी अवेलेबल है। बट यस, जो आपको अपडेशन मिलेगा, जो अपग्रेडेशन मिलेगा Python के वर्जन में, वो किस में मिलेगा? Python 3 में। तो Python 3 is more suitable as compare to Python 2। Python 3 is newly written concept, मतलब कोई 2 का एक्सटेंडेड वर्जन नहीं है। Again I am telling you, Python 3 को शुरुआत से लिखा गया है और 3 का जो वर्जन है, 3 आया, 3.1 आया, 3.2 आया, ठीक है। And then the latest version जो भी Python का है वो है 3.11.1। This is the latest upgraded version of Python. तो इसमें बहुत सारे नई, और देखो आप कोई भी लैंग्वेज जब मार्केट में आती है तो क्या नया लेके आती है, अपने लाइब्रेरी को रिच करती है। Python gives the library richness, library को बढ़ाते जा रहा है, ठीक है। और जितनी लाइब्रेरी रिच होगी Python उतनी मार्केट में सक्सेस रहेगी।
बात समझ में आ रही है? So these are the different different versions of Python are available. Python 1.0 था, ठीक है, हम बात कर रहे हैं वर्जन्स ऑफ Python के बारे में, हिस्ट्री के साथ हमने वर्जन्स की भी बात करी। Python 2 था and then right now Python 3 series are available. तो Python का जो लेटेस्ट अपग्रेडेड वर्जन है वो है 3.11.1। I hope you guys can understand, ठीक है, कि Python किस तरीके से मार्केट में धीरे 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 अपनी पोजीशन बना, बढ़ा रहा है और कैसे Python ने शुरुआत की। तो 1990s, 89 वाज द ईयर जब Python का बीटा वर्जन आया था। 91 में Python अपने ऑफिशियल वर्जन को लेके आया, ठीक है, वहां से ये वर्जन चला 1.0, then 2000 2.0 and then 2008 Python came up with the version called 3.0 and now it is continu-, continuously increases. और हर वर्जन में Python में क्या बढ़ रही हैं? लाइब्रेरीज। जो मैं बार-बार आपको बोल रहा हूं कि कोई भी लैंग्वेज अपनी लाइब्रेरी को रिच करता है और जितनी ज़्यादा लाइब्रेरी होंगी, जैसे आज Python में मैंने आपको बताया था पहले भी, there is a library available called NumPy, Pandas, scikit-learn, ठीक है, these are the richness जो कि प्रोग्रामिंग की रिचनेस को बढ़ाती हैं। लाइब्रेरी का रिच होना सबसे इंपॉर्टेंटली क्या होता है कि आपकी प्रोग्रामिंग की रिचनेस को बढ़ाती है, and that is what the Python is success in the market. तो ये हमने अभी बात की Python की हिस्ट्री के बारे में, Python के वर्जन्स के बारे में। I hope you guys can understand, ठीक। और अब यहां तक हमने जो अभी तक जितना भी पढ़ा था वो था हमारा theoretical concept, features of Python क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Python, Python की हिस्ट्री के बारे में हमने बात की, ठीक है। Python को Python क्यों बोला गया, इसके प्रीवियस में आप देखेंगे where we use Python, which are the top most company वो यूजेस Python, ठीक है। लाइक मैंने आपको बताया था YouTube, Google, NASA, this Yahoo, this are the list है यार बॉस, लिस्ट है, मतलब there are lot of company, researcher की पहली डिमांड है जावा Python. तो अब ये सारी कहानी जो अभी तक हमने थ्योरेटिकल पढ़ा Python के बारे में, कॉन्सेप्ट पढ़ा Python के बारे में, ठीक है, हालांकि अभी एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब हम उसको थोड़ा सा लेटर ऑन पढ़ेंगे। अभी हम प्रोग्रामिंग शुरू करेंगे because I know that most of the you people are waiting for the programming concept. हालांकि एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिस पर हम बात करेंगे, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। लेकिन अभी थोड़ा सा वेट करते हैं क्योंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आने में अभी थोड़ा सा टाइम है। तो जब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग हम शुरू करेंगे तब हम इसके बारे में बात करेंगे। Okay, so now in the next class हम बात करेंगे Python में प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट। तो wait is over now, now we are coming with the programming concept, ठीक है। So I hope you guys can enjoy this lecture. तो शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में with the new concept. Thank you.